Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक स्पेशल रीडिंग लेकर आई हूँ। आज आपके पार्टनर का लव लेटर आया है आपके लिए। जिन लोगों ने इस रीडिंग को पहले भी देखा है, आप लोग जानते हैं कि ये रीडिंग मैं किस तरह से करती हूँ। जो लोग पहली बार इस रीडिंग को देख रहे हैं, मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें मैं आपको आपके पार्टनर की फीलिंग्स इस तरह से बताऊंगी कि जिस तरह से आपके पार्टनर आपसे बात कर रहे हों। कैंडल वैक्स रीडिंग है ये, तो यहाँ पर ये जो रीडिंग है ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है। बहुत सारी एनर्जीज निकल कर आएंगी। जो भी एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट होंगी आप उन्हीं एनर्जीज को पिक कीजिएगा, बाकी एनर्जीज आप दूसरों के लिए रहने दीजिएगा। आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में है या फिर किसी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप में है, आज की रीडिंग डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट होगी। आज की रीडिंग में मैं किसी भी पर्टिकुलर ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूँगी क्योंकि ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। और इस रीडिंग को मैं इस तरह से करूँगी कि जैसे कि एक मेल पार्टनर एक फीमेल पार्टनर से बात कर रहा हो, क्योंकि दोनों वर्जन्स में बात कर पाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। अगर आपकी पार्टनर एक फीमेल है तो वो भी आपको यही कहना चाहती हैं। सो, जब तक मैं कैंडल को लिट करती हूँ, आप अपने पार्टनर के नाम के ऊपर फोकस कीजिए और मैं आपको बताऊंगी कि आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या हैं एक लव लेटर की फॉर्म में। आपके पार्टनर आपसे क्या कहना चाहते हैं। आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि मैंने तुम्हें दिल से चाहा, मैंने अपनी तरफ से ये सोचा कि ये रिश्ता इस तरह से ही आगे बढ़ता चला जाएगा, इस रिश्ते में कोई भी कठिनाई नहीं होगी क्योंकि हम दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे को समझते हैं। लेकिन मैं शायद गलत था। मुझे नहीं पता था कि लाइफ के अंदर चॉइसेस का एक ऐसा खेल खेला जाएगा जिसके अंदर मैं तुम्हारी लाइफ का विलन बन जाऊंगा। मैंने तो सोचा था हम दोनों की ज़िंदगी हंसी खुशी से एक दूसरे के साथ निकलती चली जाएगी और जो भी वादे, जो भी कस्में हम दोनों ने एक दूसरे के साथ खाई हैं, उन कस्मों को निभाने के लिए हम दोनों एक दूसरे का साथ देंगे, एक दूसरे के साथ मिलकर अपने जीवन के सभी सपने पूरे करेंगे। लेकिन आज जीवन में एक ऐसा पड़ाव आ गया है जहां पर चीज़ों के बारे में सोचने का नज़रिया हम दोनों का बिल्कुल ही अलग हो गया है। मैं तुम्हें किसी चीज़ के लिए कसूरवार नहीं मानता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि तुम अपनी जगह सही हो, लेकिन मेरे हालात भी ऐसे नहीं हैं जहां पर मैं झटके से अपने जीवन का कोई भी फैसला बना पाऊँ। मैं कभी भी तुम्हारे साथ गलत नहीं करना चाहता था। जो भी गलत हुआ है वो हालातों के चलते हुआ है और मुझे उस चीज़ की बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी है। आज याद आता है कि कितना मैंने तुम्हें फॉर ग्रांटेड लिया है। जब तुम मुझे मैसेज किया करती थी, जब तुम मुझे कॉल किया करती थी, मुझे ऐसा लगता था कि कोई बात नहीं, मैं थोड़ी देर तक जवाब दे दूंगा। लेकिन आज जब मैं तुम्हारे कॉल, तुम्हारे मैसेजेस के लिए तरसता हूँ, तो ना तो वो कॉल आता है ना वो मैसेज आता है, और अगर कभी आ भी जाए तो उसकी खुशी कम, डर ज़्यादा लगता है। ये महसूस होता है कि पता नहीं तुम अब मेरे बारे में क्या सोचती होगी और कहीं मैं तुम्हें कोई झूठी उम्मीद ना दे दूं। पहले भी मैंने तुम्हारे साथ रहते हुए भी तुम्हें बहुत बार हर्ट किया है। तुमने अपने इस रिश्ते को निभाने में कभी कोई कमी नहीं छोड़ी, लेकिन शायद मैं ही तुम्हारे प्यार को समझ नहीं पाया। तुम जो कुछ भी इस रिश्ते में मेरे लिए करती रही, मुझे लगता रहा कि ये सब कुछ करना तुम्हारा फर्ज है, लेकिन मैं ये भूल गया कि इस रिश्ते में मेरे भी कुछ दायित्व हैं और उन दायित्व को मैं कभी निभा ही नहीं पाया। मेरी ज़िंदगी में मुझसे सबसे बड़ी गलती ये हुई कि मैंने हर पल में तुम्हें साथ नहीं रखा। मुझे ऐसा लगता रहा कि जीवन में आगे की ओर बढ़ते हुए बहुत सारी चीज़ें अब ऐसी हैं जो मैं खुद संभाल लूँगा, और संभालते संभालते मैंने अपने लिए तो है ही, लेकिन तुम्हारे लिए भी एक बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी कर दी है।
मुझे पता है कि तुम्हारा विश्वास कितना टूटा होगा। तुमने कस्में दे देकर मुझसे पूछा मेरी ज़िंदगी के बारे में और मैंने तुम्हारी झूठी कस्में खाई। जब कोई कसम देता है वो इस विश्वास से देता है कि सामने वाला इंसान सच बोलेगा, लेकिन मुझे ये डर था कि उस टाइम पर अगर मैंने सच बोला तो शायद हम दोनों एक दूसरे से हमेशा के लिए अलग हो जाएंगे। और मुझे विश्वास था कि उस पल को मैं संभाल सकता हूँ, वो हालात मैं संभाल सकता हूँ, इसलिए मैंने झूठ बोला। मैंने किसी गलत इरादे से तुमसे झूठ नहीं बोला था, लेकिन विश्वास तो तुम्हारा मैंने तोड़ा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तुमने हमेशा मुझ पर आंख बंद करके विश्वास किया। ईश्वर के बाद अगर किसी पर तुम्हें सबसे ज़्यादा भरोसा था तो वो मुझ पर था, लेकिन मैंने वो तुम्हारा भरोसा तोड़ दिया। तुम जब मुझे छोटी-छोटी बातें समझाया करती थी ना, तो मुझे ऐसा लगता था कि तुम शायद मेरे अंदर खामियां ही ढूंढती हो, बट मुझे अब समझ आ रहा है कि तुम मुझे फ्यूचर के हर चैलेंज के लिए प्रिपेयर कर रहे थे। अब तकलीफ होती है कि कोई भी एक भी कोई ऐसा व्यक्ति मेरे आसपास नहीं है जो मुझे समझा सके कि क्या मेरे लिए सही है, क्या मेरे लिए गलत। तुम्हारा बोलना उस टाइम पर बहुत बुरा लगता था, लेकिन अब मैं समझ पा रहा हूँ कि तुम्हारी समझाई हुई बातों से जिंदगी में एटलीस्ट कई डिसीजन तो मैं सही बना लेता हूँ, लेकिन इंसान को परखने की समझ अभी भी मुझ में नहीं। मैं अपने आसपास वाले लोगों को उतने अच्छे तरीके से पहचान नहीं पाता हूँ। मुझे अपनी एज पर गुमान है कि मैं बड़ा हो रहा हूँ, एज के साथ एक्सपीरियंस आ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। मैच्योरिटी एक्सपीरियंसेस से आती है, ये चीज़ अब मुझे समझ आ गई है। और तुम मुझसे ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हो। तुमने मुझे ज़िंदगी के हर पहलू को अलग-अलग तरीके से समझाने की कोशिश की है, लेकिन मेरे अंदर पेशेंस की बहुत ज़्यादा कमी थी। मैंने हमेशा हेस्टी डिसीजंस बनाए, जिसकी वजह से मैंने अपनी और तुम्हारी दोनों की ज़िंदगी को कॉम्प्लिकेट कर दी। आज मैं चीज़ों को बदलना चाहता हूँ। मुझे शर्मिंदगी होती है अंदर से कि इतनी सारी चीज़ें मैंने अचानक से कर दी, लेकिन सिर्फ शर्मिंदगी से कुछ नहीं होगा, ये भी मुझे पता है। मुझे इस रिश्ते में कुछ ठोस कदम उठाने की ज़रूरत है।
अब तुम ये भी सोच रही होगी कि जो बातें मैं तुमसे कह रहा हूँ वो सिर्फ बातें ही हैं, मैं शायद इन चीज़ों को रियलाइज़ नहीं करता हूँ, बट सच मानो इतनी स्ट्रांग रियलाइजेशन है कि इतनी हिम्मत भी नहीं है कि ये बातें मैं तुम्हें सामने से आकर कह पाऊँ, क्योंकि तुम ये सारी बातें कहीं ना कहीं मुझे समझाया करती थी। तुम मुझे जीवन की हर एक चुनौती के लिए तैयार कर रही थी, लेकिन मैंने तुम्हें फॉर ग्रांटेड लिया और अब सिर्फ पछतावा ही मेरे हाथ है। मैंने इस रिश्ते को उस तरह से नहीं निभाया जिस तरह से मुझे निभाना चाहिए था। मैंने कभी तुम्हें उस तरह से प्रायोरिटाइज ही नहीं किया। मैंने अपने आसपास वाले लोगों को, अपने घर परिवार को इतनी ज़्यादा अहमियत दी है कि तुम कहाँ उन सब चीज़ों में खो गई, मुझे समझ ही नहीं आया। और ये मेरी ही गलती है, मैं इस बात को मानता हूँ। काश कि मैंने वक्त को संभाला होता तो आज हम दोनों में ये फासले ना होते। काश मैं तुम्हें सॉरी बोल पाता। काश कि मैंने ये समझा होता कि पूरे जीवन में अगर कोई मेरा साथ निभाने वाला है तो वो सिर्फ और सिर्फ तुम हो। काश मेरी जिंदगी का वो वक्त वापस आ सकता। काश मैं अपने एक्शंस को रिवर्स कर पाता। मेरी खुशियां सिर्फ और सिर्फ तुमसे जुड़ी हैं। मैं तुमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, लेकिन अब तो ऐसा लगता है कि इस मोहब्बत को अपने अंदर ही दफन करना होगा, क्योंकि मेरा हक नहीं बनता है कि मैं बार-बार तुम्हारी लाइफ में किसी भी तरीके की कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट करूं। मैं कोई नहीं हूं तुम्हें बार-बार दुख देने वाला, और मैं तुम्हें दुख दूं भी क्यों? तुमने मेरे साथ कभी कुछ गलत नहीं किया। अगर सच में किसी ने किसी के साथ कुछ गलत किया है तो वो मैं हूं। मुझे तुम्हें संभालना ही नहीं आया, तुम्हारे प्यार को संभालना ही नहीं आया। काश मैं चीज़ों को बदल पाता, काश मैं तुम्हें अपनी लाइफ में वापस लेकर आ पाता। ईश्वर से आजकल अक्सर मैं तुम्हें मांगता हूँ, प्रार्थना करता हूँ ईश्वर से कि वो कोई रास्ता ऐसा बनाए जिससे कि हम दोनों के बीच की दूरियां खत्म हो पाएं।
और कई बार तो थक हार कर मैं तुमसे ही मदद मांगने लगता हूँ। मैं तुमसे उम्मीद लगाकर बैठता हूँ कि चलो मेरे प्यार में तो कमी थी, लेकिन तुम्हारे प्यार में तो कोई कमी नहीं थी। एटलीस्ट तुम तो मेरे प्यार को समझती हो, तुम तो मेरे लिए, अपने इस रिश्ते के लिए कुछ बेहतर कर पाओगी। काश तुम्हें इस चीज़ की रियलाइजेशन हो कि चीज़ें मेरे बस में नहीं, चीज़ें मेरे हाथ में नहीं है। मैं बहुत बुरी तरह से अंदर से टूट रहा हूँ, बहुत दुख में हूँ, बहुत तकलीफ में हूँ। मेरी ज़िंदगी पर मेरा कोई कंट्रोल नहीं रहा है। मैं अपनी लाइफ को समझ ही नहीं पा रहा हूँ। ज़िंदगी मुझे ऐसी ऐसी चीज़ें दिखा रही हैं जिसकी कल्पना भी मैंने कभी नहीं की थी। मेरे हालात बहुत बुरे हैं। काश किसी तरीके से तुम्हें ये बात समझ आ जाए। काश तुम मेरे दुख को समझ पाओ। काश तुम मेरी तकलीफ को पहचान पाओ। बस अब उम्मीद ही कर सकता हूँ। तो ये था आपके पार्टनर की तरफ से आपके लिए एक लव लेटर। आइए अब हम आपके पार्टनर की तरफ से कुछ मैसेजेस देखते हैं। आपके पार्टनर आपको क्या कहना चाहते हैं, आइए जानते हैं। बहुत ज़्यादा पेन आपके पार्टनर की एनर्जीज में आज मुझे महसूस हुई है। लव लेटर रीडिंग करते करते मेरा खुद का मन भर आया कि कोई बहुत ही ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन में है और कोई आपको इस तरह से पुकार रहा है। ओके, तो आइए जानते हैं आपके पार्टनर की तरफ से कुछ मैसेजेस आपके लिए। I feel you don't need me any more. आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि अब आपको उनकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है, उन्हें इस चीज़ की फीलिंग आ रही है। शायद आप कुछ ऐसी वाइब्रेशंस इस तरह से भेज रहे हैं और आपको शायद ये भी फील होता है कि आपके पार्टनर को भी आपकी ज़रूरत नहीं है, बट ऐसा नहीं है, आपके पार्टनर को आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। I still remember the day we first met. आपके पार्टनर को आज भी वो दिन याद है जब आप दोनों एक दूसरे से मिले थे, जब आप दोनों ने एक दूसरे को पहली बार देखा था, जब आप दोनों एक दूसरे की ज़िंदगी में दाखिल हो रहे थे। वो पल कौन सा था, आपके पार्टनर को वो पल याद है। Let's make love together. आपके पार्टनर आपके साथ अपने इस रिश्ते को बेहतर बनाना चाहते हैं। वो इस रिश्ते को प्यार की ऊंचाइयों तक लेकर जाना चाहते हैं और उसमें उनको आपके साथ की ज़रूरत है। Let's spend some time together. आपके पार्टनर आपके साथ कुछ वक्त गुजारना चाहते हैं, जिस वक्त में वो अपने दिल की बात आपके सामने खुलकर रखें, जिस वक्त में वो अपने विचारों को आपके सामने खोल कर रखें, अपने ज़िंदगी के हालातों को आपके सामने खोल कर रखें। The next is I know you are just using me. आपके पार्टनर को ये फील हो रहा है कि आप उनके बारे में ये सोचते हैं कि आपके पार्टनर ने सिर्फ आपका इस्तेमाल किया है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके पार्टनर ने आपको यूज़ नहीं किया है। You are no more needed in my life. आपके पार्टनर को ये भी फील हो रहा है कि आप ये उनको लेकर सोचते हैं, आपने एक जजमेंट बना ली है कि अब आपके पार्टनर को आपकी कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं है। You are the most precious gift of God for me. बल्कि आपके पार्टनर को तो ऐसा लगता है कि आप ना उनकी लाइफ का सबसे अनमोल तोहफा है जो ईश्वर ने उन्हें आपको दिया है। ठीक है। Leaving you hurts me too but it was the need है। आपके पार्टनर आपको ये कहना चाहते हैं कि इतना प्यार होने के बावजूद वो आपको छोड़ कर गए क्योंकि उस टाइम पर इस चीज़ की ज़रूरत थी। उनका आपको छोड़कर जाना कोई इतना आसान नहीं था, लेकिन उस चीज़ को आपके पार्टनर ने ओवरकम करते हुए अपने आप को संभाला है। I feel sorry for doubting on you. आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा दुख लगता है कि उन्होंने कभी आपके ऊपर भी शक किया है, आपके इंटेंशंस पर भी शक किया है। अब ये तो आप दोनों बेहतर जानते होंगे कि आप दोनों के बीच में किस तरह की सिचुएशन चल रही थी, लेकिन आपके पार्टनर को इस बात का दुख है कि उन्होंने आपके ऊपर डाउट किया। ओके, सो आई होप आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching, see you soon.